Hello Everyone, आप सभी का हमारी इस क्लास में स्वागत है। आज की हमारी क्लास है class 6 से 8 के लिए मैथ की और टॉपिक है kshetramiti. kshetramiti में आज हम पढ़ेंगे shanku ka aaytan, वक्रपृष्ठ व संपूर्ण पृष्ठ। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि शंकु क्या होता है। देखिए, जो लट्टू आपने देखा होगा जिसे घुमाते हैं हम, लट्टू को ही हम शंकु कहते हैं, ठीक है। और शंकु के सूत्र क्या है, आयतन, वक्रपृष्ठ, संपूर्ण पृष्ठ और चित्र किस प्रकार बनाते हैं वो ये है। देखिए, हम शंकु का चित्र इस प्रकार बनाएंगे सवाल करने के लिए। ये नीचे वाला हिस्सा होता है इसका वृत्ताकार और ये ऊपर वाला हिस्सा त्रिभुजाकार के रूप में होता है। होता ये गोल है, पर अगर इस तरफ से देखेंगे तो ये त्रिभुजाकार आपको लगेगा। तो ऊपर वाले हिस्से को हम कहते हैं वक्रपृष्ठ और ऊपर वाला ये जो हिस्सा है और नीचे वाले हिस्से को भी मिला दें तो वो कहलाता है संपूर्ण पृष्ठ। अब इसमें तीन चीज़ें होती हैं, एक होती है आर, एक होती है एच, एक होती है एल। बेलन जो होता है उसमें केवल आर और एच होती है, इसमें एक नई चीज़ बढ़ जाती है एल। आर को त्रिज्या कहते हैं, एच को ऊंचाई, ये आपको पता ही होगा, एल को तिरछी ऊंचाई कहते हैं, ये इसमें बढ़ गई है। इसके आयतन का सूत्र है एक बटे तीन पाई आर की घात दो एच, वक्र पृष्ठ है पाई आर एल और संपूर्ण पृष्ठ है pi R L plus R, जहां एल क्या है, तिर्यक या तिरछी ऊंचाई, आर त्रिज्या है, एच ऊंचाई है। तिरछी ऊंचाई और ऊंचाई में अंतर है। अगर सवाल में केवल ऊंचाई दे रखा है तो उसे एच मानेंगे, तिरछी ऊंचाई दे रखा है तो उसे एल मानेंगे। अब एल, आर और एच, देखिए पाइथागोरस प्रमेय का सूत्र लगता है इसमें, क्योंकि ये 90 डिग्री पर मिल रही है। तो ये कर्ण है, ये लंब है, ये आधार है। तो किसी सवाल में अगर इनमें से कोई सी दो चीज़ें दे रखी हैं और तीसरी चीज़ निकालनी है तो वो इस सूत्र से निकलती है, एल की घात दो बराबर आर की घात दो प्लस एच की घात दो। या अगर एल का ही मान निकालना है तो वर्ग हटा के यहाँ पे वर्गमूल लग जाता है। तो आज हम इन सूत्रों का प्रयोग करके सवालों को हल करना सीखेंगे। तो सबसे पहला सवाल है हमारा, एक शंकु की त्रिज्या 14 सेंटीमीटर व ऊंचाई 20 सेंटीमीटर है, इसका आयतन, वक्रपृष्ठ व संपूर्ण पृष्ठ ज्ञात कीजिए। तो ये एक सिंपल सवाल है, इसमें केवल सूत्र लगाने हैं हमें, तो इसे हल करते हैं। सबसे पहले हमें जो दे रखा है वो लिख लेते हैं। हमें दे रखा है आर बराबर 14 सेंटीमीटर और एच बराबर 20। केवल ऊंचाई दे रखी है तो उसे एच मानेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आयतन निकाल देते हैं। आयतन का सूत्र लगाएंगे तो एक बटे तीन पाई आर की घात दो एच, एक बटे तीन पाई का मान बाईस बटे सात, आर का मान दो बार गुणा करेंगे क्योंकि दो घात है, चौदह गुणा चौदह और एच का मान है बीस। देखिए सात से कट गया दो बार और कुछ इसमें कट नहीं रहा है, तो बाईस दूनी तो हो गए चवालीस और चौदह दूनी अट्ठाईस और जीरो बटे तीन, तीन से भी नहीं कट रहा है ये, तो गुणा कर देंगे जीरो, चवालीस की अट्ठाईस में गुणा कर लीजिए, आठ चौक बत्तीस, आठ दूनी सोलह, सत्रह अठारह उन्नीस, ये आ गया बारह सौ बत्तीस बटे तीन, इतने सेंटीमीटर की घात तीन। ठीक, अब निकालते हैं वक्र पृष्ठ। अब देखिए वक्र पृष्ठ को ध्यान से देखिएगा कैसे निकालेंगे। हमारे वक्र पृष्ठ का सूत्र क्या होता है, पाई आर एल, यही होता है। अब आर है हमारे पास, एल है नहीं, और एल निकालने के लिए मैंने जस्ट अभी आपको बताया है कि अगर एल निकालना हो तो कौन से सूत्र से निकलेगा, इस सूत्र से। तो सबसे पहले हम इस सूत्र को लगा के एल निकालेंगे। अब क्योंकि वो संपूर्ण पृष्ठ में भी चाहिएगा हमें, सूत्र है एल की घात दो बराबर आर की घात दो प्लस एच की घात दो, यही है। आर का मान है हमारा चौदह, एच का मान है हमारा बीस। चौदह की घात दो मतलब चौदह की दो बार गुणा एक सौ छियानवे आता है और बीस की दो बार गुणा चार सौ, तो एल की घात दो हमारा जुड़ के हो जाएगा पाँच सौ छियानवे, एल बराबर हो जाएगा वर्गमूल पाँच सौ छियानवे। इसका कोई वर्गमूल होता नहीं है क्योंकि ये एक पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है, तो हम इसे इतना ही छोड़ सकते हैं। अब हम लगा देंगे सूत्र। तो वक्र पृष्ठ या दशमलव में इसका उत्तर निकालना चाहें तो निकाल के फिर रख देंगे। पाई आर एल, पाई का मान बाईस बटे सात, आर का मान चौदह, एल का मान अंडर रूट पाँच सौ छियानवे। सात से कट के दो बार, उत्तर आ जाएगा चवालीस अंडर रूट पाँच सौ छियानवे। और वक्र पृष्ठ एक क्षेत्रफल है तो इस पर हम दो घात लगाएंगे, आयतन पर तीन लगाते हैं। अब निकालेंगे इसका संपूर्ण पृष्ठ। शॉर्ट में मैंने इस तरीके से लिख दिया है। इसका सूत्र है pi R L plus R, यही है ना। पाई का मान बाईस बटे सात, आर का मान वो रहा हमारा चौदह, एल का मान ये रहा, प्लस आर का मान चौदह। सात दूनी चौदह कट गया, बाईस दूनी हो जाएगा चवालीस। और ये संख्याएं आपस में जुड़ नहीं सकती हैं तो ये ऐसे ही रहेंगी, इतने सेंटीमीटर की घात दो। ठीक है, तो ये हमारा पहला सवाल है। इसमें हमने आयतन, वक्र पृष्ठ और संपूर्ण पृष्ठ कैसे निकालेंगे वो बताया। मेन चीज़ इसमें यह है कि वक्र पृष्ठ निकालने के लिए आपको एल का सूत्र लगाना पड़ेगा। अब चलते हैं सवाल नंबर दो की तरफ। सवाल नंबर दो क्या कह रहा है, एक शंकु की त्रिज्या तीन सेंटीमीटर है, ऊंचाई चार सेंटीमीटर है, इसका वक्र पृष्ठ निकालिए। तो जैसे अभी मैंने बताया था सेम वैसे ही होगा, क्योंकि वक्र पृष्ठ निकालने के लिए पहले हमें एल चाहिए, तो पहले एल निकाल लेंगे फिर वक्र पृष्ठ का सूत्र लगा देंगे। तो हमें दे क्या रखा है, आर बराबर तीन सेंटीमीटर और एच बराबर चार सेंटीमीटर। तो सबसे पहले हम लगाएंगे सूत्र एल स्क्वायर बराबर R square plus H square से। ये हमें निकालना है।
आर हमें तीन दे रखा है, एच हमें दे रखी है चार। देखिए तीन तिया हो गया नौ, चार चौक हो गया सोलह, एल की घात दो हो गया पच्चीस। ठीक, अब मैंने बताया था यहाँ से वर्ग हटाएंगे और यहाँ वर्गमूल का निशान लगा देंगे। पच्चीस का वर्गमूल होता है पाँच, तो एल आ गई पाँच सेंटीमीटर। ये बहुत ज़रूरी है वक्रपृष्ठ और संपूर्ण पृष्ठ निकालने के लिए। अब लगा देंगे वक्रपृष्ठ का सूत्र। तो वक्रपृष्ठ का सूत्र होता है हमारा पाई आर एल। पाई का मान बाईस बटे सात, आर का मान हमारा ये रहा तीन, एल का मान हमने पाँच निकाला है, गुणा कर लेंगे पाँच तिया पंद्रह की बाईस में, तो ये आ जाएगा तीन सौ तीस बटे सात, कटेगा ये इससे है नहीं, सेंटीमीटर की घात दो। ये हमारा हो गया उत्तर। सवाल नंबर तीन है, एक shanku ka aayatan सौ पाई सेंटीमीटर की घात तीन है, यानी कि पाई के पदों में ही दे रखा है। हम उत्तर भी पाई के पदों में निकाल सकते हैं। जैसे इसका उत्तर पाई का मान नहीं रखेंगे तो कितना आ जाएगा, पाँच तिया पंद्रह पाई। यदि आधार की त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर हो तो वक्रपृष्ठ ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले मैं इन सवालों में आपको बता दूं कि हमें जो चीज़ दे रखी होती है हम उसी का सूत्र लगा देते हैं। तो हमें क्या दे रखा है इस सवाल में, आयतन कितना कितना दे रखा है, सौ पाई, ये हमें दिया है। और साथ में एक चीज़ और दे रखी है क्या, त्रिज्या, यानी कि आर बराबर पाँच सेंटीमीटर। ये दो चीज़ें दी हैं। आयतन का सूत्र लगाएंगे, क्या होता है, एक बटे तीन पाई आर की घात दो एच बराबर सौ पाई। अगर दोनों तरफ पाई है तो वो कट जाता है, ठीक है। तीन की तिरछी गुणा कर देंगे, आर का मान रख देंगे, तो आर का मान है पाँच की घात दो हो जाएगा गुणा एच और सौ गुणा तीन, ये इसके बटे में आ जाएगा, तो एच आ जाएगा सौ गुणा तीन बटे पाँच गुणा पाँच, क्योंकि पाँच की घात दो है। पाँच से कटेगा बीस बार, फिर पाँच से कटेगा चार बार, तो एच आ गई हमारी बारह सेंटीमीटर। अब हमें वक्र पृष्ठ निकालना, तो उसके लिए क्या चाहिए हमें, एल चाहिए। तो अब एल वाला सूत्र लगा देंगे, एल की घात दो बराबर आर की घात दो प्लस एच की घात दो से। एल हमें निकालनी है, आर हमारी कितनी है पाँच और एच कितनी है बारह। पाँच की घात दो पच्चीस होता है, बारह की घात दो एक सौ चौवालीस, तो एल की घात दो आ जाएगा एक सौ उनहत्तर। और मैंने बताया यहाँ से दो घात हटाते हैं, यहाँ वर्गमूल लगा देते हैं। और एक सौ उनहत्तर किसका वर्गमूल है, तेरह का। बीस तक के वर्गमूल आपको याद होने चाहिए, याद नहीं है तो निकालना भी आना चाहिए, उसके लिए हम वीडियो बना चुके हैं, हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं। अब एल निकल गया, आर बताइए, वक्र पृष्ठ निकाल दो।
तो वक्रपृष्ठ का सूत्र हो जाएगा पाई आर एल। देखो मैं इस बार पाई के पदों में ही निकाल रहा हूँ, तो पाई को पाई रहने दो, आर का मान पाँच, एल का मान तेरह, तेरह पंजे पैंसठ पाई सेंटीमीटर की घात दो उत्तर। पाई के पदों में इन्होंने दे रखा था, पाई के पदों में मैंने निकाल दिया। ठीक है, अब चलते हैं सवाल नंबर चार की तरफ। चार और पाँच थोड़े बड़े सवाल हैं, थोड़े ध्यान से देखना है कि इनमें क्या करना है, क्योंकि इसमें पता नहीं पड़ता कि आयतन निकालेंगे वक्रपृष्ठ के संपूर्ण पृष्ठ। किसी शंक्वाकार तंबू के निर्माण के लिए दो सौ चौंसठ वर्ग मीटर किरमिच की आवश्यकता पड़ती है। यदि शंकु की तिरछी ऊंचाई 12 मीटर हो तो उसकी ऊंचाई ज्ञात कीजिए। तिरछी ऊंचाई मतलब एल तो दे रखी है बारह, एच नहीं पता, यानी कि ऊंचाई एच बतानी है। अब इसमें एक शब्द आ रहा है किरमिच। तो देखिए किरमिच किसे कहते हैं? किरमिच को आप समझ लीजिए एक तरह से टेंट है। ठीक है, जो हम तंबू गाड़ते हैं उसे किरमिच कहते हैं। तंबू इस तरीके से लगता है, कभी आपने फिल्मों वगैरह में देखा होगा, जंगल में तंबू गाड़ देते हैं, तो ये तंबू है। ठीक है, अब इसमें किरमिच ये लगेगी, ये वाला हिस्सा, क्योंकि नीचे तो ये खुला होता है, नीचे तो किरमिच लगती नहीं है। किरमिच कहाँ लगेगी? इस हिस्से में। और इसे मैंने क्या बताया था, इसे क्या कहते हैं? वक्र पृष्ठ, है ना। तो ये वक्र पृष्ठ दे रखा है एक तरह से इसका, और हमें पता है एल और एच हमें निकालनी है। ये आपको ध्यान रखना है कि किरमिच जहाँ भी दे रखा हो और नीचे से खुला हिस्सा हो तो वक्र पृष्ठ, और नीचे से भी बंद हो तो संपूर्ण पृष्ठ, क्योंकि यहाँ भी लगेगी किरमिच, फिर यहाँ भी लगेगी, तो वो संपूर्ण पृष्ठ होगा। पर इसमें केवल किरमिच यहाँ लगेगी, क्योंकि ये हमें दिमाग लगाना अपने आप के तंबू है तो नीचे से खुला ही होगा ना, तो ये हो गया हमारा वक्र पृष्ठ। तो ये जो हमारा किरमिच है, कितना किरमिच लग रहा है इसमें? दो सौ चौंसठ वर्ग मीटर, ये हमारा इसका वक्र पृष्ठ है जी। और मैंने अभी आपको बताया था कि हमें जो दे रखा होगा हम उसी का सूत्र लगा देंगे। जैसे पिछले सवाल में आयतन दे रखा था, आयतन का लगा दिया, यहाँ वक्र पृष्ठ का लगाएंगे। और एक चीज़ और दे रखी है हमें, एल बराबर बारह, ये दे रखी जी, तिरछी ऊंचाई बारह है। अब वक्र पृष्ठ का सूत्र लगा देंगे, सूत्र है पाई आर एल बराबर दो सौ चौंसठ। पाई का मान रख लो यहाँ, आर का मान तो पता ही नहीं है, एल का मान बारह है बराबर दो सौ चौंसठ। अब हमें केवल इसे हल करना है, तो सात चला जाएगा ऊपर, ये दोनों आ जाएंगे नीचे, तो आर का मान आ जाएगा दो सौ चौंसठ गुणा सात बटे बाईस गुणा बारह। बारह से काट दो इसे, बारह दूनी चौबीस, बारह दूनी चौबीस, बाईस से बाईस कट गया, आर आ गया सात मीटर। अब ये उत्तर नहीं है, उत्तर हमें निकालनी है क्या, ऊंचाई यानी कि एच निकालना है। तो अब वही वाला सूत्र लगा देंगे, एल की घात दो। ये बहुत इंपॉर्टेंट सूत्र है, लगभग हर सवाल में यूज होता है शंकु के। एल का मान बारह, आर का मान सात, एच का मान निकालना है। बारह बारह एक सौ चवालीस, सात सात उनचास गुणा करनी है। पक्षांतर करके इधर ले आएंगे क्योंकि एच का मान निकालना है। तो अब सीधा करके लिख सकते हैं हम इसे। ये आ गया हमारा चौदह में से नौ गए पाँच, तेरह में से चार गए नौ, पचानवे, और यहाँ आ जाएगा वर्गमूल का निशान। ये किसी भी संख्या का वर्ग नहीं है, इसी में हम छोड़ सकते हैं या दशमलव में इसका वर्गमूल निकाल सकते हैं। नौ दशमलव कुछ आएगा, ठीक है। तो आपको समझ में आएगा, जहाँ भी किरमिच दे रखी होगी वहाँ वक्रपृष्ठ ही माना जाएगा। अब अगला सवाल चलते हैं, सवाल नंबर पाँच। इसी तरीके से है, थोड़ी सी लैंग्वेज सवाल की बदल दी है बस। पांचवा सवाल क्या है, पढ़ते हैं उसे। एक जोकर की टोपी शंक्वाकार है, यदि उसमें 840 वर्ग सेंटीमीटर कपड़ा लगा है हो और उसके गोल सिर का परिमाप छप्पन सेंटीमीटर हो तो टोपी की तिरछी ऊंचाई ज्ञात कीजिए। तो इसमें एक नई चीज़ दे दी है, ये गोल सिर का परिमाप। परिमाप मतलब होती है परिधि, परिधि को परिमाप कहते हैं अगर वृत्त की बात करें तो। टोपी आपने देखी होगी बर्थडे वगैरह पे बच्चे जो पहनते हैं वो शंकु के आकार की ही होती है, इस तरीके से होती है। ये भी नीचे से खुली होती है, तो इसे बनाने के लिए जो कपड़ा लगेगा केवल इस एरिया में लगेगा, यानी कि ये वक्र पृष्ठ ही तो होगा। तो एक तरह से ये इसका वक्र पृष्ठ हमें दे रखा है। तो हम लिखेंगे लगा कपड़ा जो दे रखा है इसे कितना दे रखा है, 840 वर्ग सेंटीमीटर को हम सेंटीमीटर की घात दो लिख सकते हैं, ये हमें दे रखा है। यानी कि और क्या दे रखा है जी हमें, परिमाप, इसे इसे पाई आर एल कह देंगे क्योंकि ये वक्र पृष्ठ है 840। इसे समीकरण मान लो एक, क्योंकि ये थोड़ा सा अलग सवाल है इसलिए मैंने इसमें समीकरण मान लिया है कि पहला जो समीकरण बन गया वो ये बन गया, क्योंकि दूसरी चीज़ जो इसमें दे रखी है वो थोड़ी समझानी है आपको क्या है। उसके गोल सिर का परिमाप है छप्पन, गोल सिर का परिमाप बराबर छप्पन। अब ये होता है परिमाप, यही तो गोल सिर है उसका, और ये परिमाप, और ये है क्या, वृत्त का परिमाप। वृत्त का परिमाप मतलब वृत्त की परिधि। तो गोल सिर का परिमाप जो है वो है एक तरह से वृत्त की परिधि, क्योंकि आपको चित्र में दिख रहा होगा गोल सिर कहाँ आएगा, नीचे की तरफ, और वो एक वृत्त है, और परिमाप का मतलब होता है परिधि, यानी कि ये हमें दे रखा है टू पाई आर बराबर छप्पन, समीकरण नंबर दो। अब हमें एल का मान निकालना है इन दोनों समीकरणों से, तो हम क्या करेंगे, समीकरण एक में दो का कर देंगे भाग। तो देखिए पाई से पाई कट जाएगा, आर से आर कट जाएगा, तो एल ही बचेगा केवल, उसका मान निकल के आ जाएगा। तो हम लिखेंगे समीकरण एक भागित दो, तो एक समीकरण को ऊपर रखेंगे पाई आर एल और दो को इसके नीचे, यानी कि बाएं पक्ष में बायां पक्ष का भाग करेंगे और दाएं पक्ष में दाएं पक्ष का। ठीक है, अब पाई से पाई कट गया, आर से आर कट गया, तो क्या आ गया एल बटे दो बराबर आठ सौ चालीस बटे छप्पन। दो की तिरछी गुणा कर दो, एल आ जाएगा आठ सौ चालीस गुणा दो बटे छप्पन। सबसे पहले दो से इसे काट दो अट्ठाईस बार। अब अट्ठाईस को आपको पहाड़ा याद हो तो अट्ठाईस तिया होते हैं चौरासी और जीरो, तो एल बराबर आ जाएगा तीस मीट सेंटीमीटर, क्योंकि हमें यहाँ पर सेंटीमीटर में सब दे रखा है। तिरछी ऊंचाई पूछी थी तो वो हमारी निकल कर आ गई है। आसान सवाल है, थोड़ा आपको उसको करने का तरीका पता होना चाहिए, और वो कैसे आएगा प्रैक्टिस से। तो गणित की आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए, आप आसानी से इसे समझ पाएंगे। तो आज हमने आपको शंकु के बारे में पढ़ाया है, इसके मोस्ट पांच इंपॉर्टेंट प्रश्न पढ़ाए हैं। आप इन पांच इंपॉर्टेंट प्रश्न को करेंगे तो मेरे ख्याल से आप अपनी क्लास के सारे प्रश्नों को हल कर सकते हैं। तो अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो, सवाल आपकी समझ में आए हों, तो उस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, और अगर अभी भी कोई सवाल आपकी समझ में नहीं आया है तो आप हमें कमेंट करके बताइए, हम आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने का पूरा प्रयास करेंगे। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पर रोज़ाना एक गणित की वीडियो अपलोड होती रहती है। और बेल आइकन को सब्सक्राइब करने के बाद ज़रूर दबा देना, ताकि जैसी हमारी वीडियो आए आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। आज की वीडियो यहीं ख़त्म होती है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।